Hello friends, welcome back. Power of trading stock के मार्केट एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो आपको कल निफ्टी और बैंक निफ्टी का कैसा मूवमेंट रह सकता है, मार्केट को कैसे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं और साथ ही साथ जो हम लोग कौन कौन से स्टॉक्स को ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो है हम लोग निफ्टी को देखते हैं। तो निफ्टी में अगर आप देखेंगे तो निफ्टी में इस लेवल से 16,350, 16,300 के लेवल से कंटिन्यू आपको सेलिंग प्रेशर आ रहा था। लास्ट अगर आप देखेंगे तो तीन से चार के सेशन में, तीन से चार दिन के लास्ट सेशन में यहीं से आपको बार बार निफ्टी जो है नीचे की ओर जा रहा था। लेकिन आज के सेशन में अगर आप देखेंगे तो आपको जो है इस लेवल को क्रॉस करके और क्लोजिंग भी जो है आपको इसके ऊपर दिया है। हम लोगों ने लास्ट के वीडियो में भी यही डिस्कस किया था, अगर आपको इस लेवल पे मार्केट हॉल्ट करता है, हॉल्ट करने के बाद ब्रेकआउट देता है तो हम लोग यहाँ पे बाय कर सकते हैं और इस लेवल के नीचे हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा। तो आप अगर देखेंगे तो सेम हुआ, आपको इस लेवल पे जो है मार्केट ने हॉल्ट किया और हॉल्ट करने के बाद एक ब्रेकआउट दिया यहाँ पे। उसके बाद जो है मार्केट पुल बैक लिया और उसके बाद उसी लेवल पे आपको थोड़ा ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो अभी जो है मार्केट का क्लोजिंग बहुत अच्छे जगह पे है। अब अगर आप देखेंगे तो निफ्टी आज भी स्ट्रांग था, बैंक निफ्टी वीक था। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बैंक निफ्टी की वजह से निफ्टी में मोमेंटम नहीं हो पा रहा था। तो अगर बैंक निफ्टी थोड़ा सा भी सपोर्ट करेगा तो निफ्टी में काफ़ी अच्छा मोमेंटम होने का चांस है। तो सबसे पहले अगर आप निफ्टी में देखेंगे तो निफ्टी बहुत ही अच्छी जगह पे क्लोजिंग दिया है। अगर आप डेली चार्ट में देखेंगे तो डेली चार्ट में इसने अपने पिछले लास्ट के चार से पाँच दिन के हाई के ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो अब जो है इस लेवल पे हम लोग क्या कर सकते हैं, तो इस लेवल पे हम लोग हम लोगों का सिंपल प्लान ये रहेगा, अगर कल मार्केट फ्लैट खुलता है, अगर कल मार्केट फ्लैट खुलता है या आपको समवेयर अराउंड इस लेवल पे खुलता है थ्री सेवेंटी फाइव, थ्री एट्टी या फोर हंड्रेड के अराउंड खुलता है, तो हम लोग जो है आपको इस लेवल पे अगर फाइव मिनट का कैंडल अगर पॉजिटिव रहता है, फाइव मिनट का कैंडल अगर बुलिश कैंडल बनता है तो हम लोग इस लेवल पे बाई कर सकते हैं। आपका जो है नीचे की साइड ये स्विंग जो है आपका स्टॉप लॉस होगा जो कि आपको थ्री फोर्टी के अराउंड है। ये स्विंग ये स्विंग जो है ये आपका स्टॉप लॉस होगा। और ये जो क्लोजिंग प्राइस है, क्योंकि ये जो क्लोजिंग प्राइस है लास्ट के अगर आप देखेंगे तो ये एक रेंज बाउंड आपको क्लोजिंग दिया है यहाँ पे। तो ये जब मार्केट अगर इसके ऊपर खुलेगा, आपको थर्टी फोर्टी पॉइंट से गैप अप होके अगर ऊपर खुलेगा, तो अगर ये नीचे भी आएगा तो आपको ये लेवल जो है एक सपोर्ट की तरह काम करेगा, तो मार्केट को जो है यहाँ से बाउंस कर सकता है। इसी वजह से जो हम लोगों का स्टॉप लॉस ये लास्ट स्विंग होगा जो कि यहाँ पे पुल बैक करके और फिर इसके ऊपर क्लोजिंग दिया है, तो हम लोगों का ये स्विंग जो है आपको लास्ट है। अगर इसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा गैप अप खुल जाता है, सपोज 425, 430, 440 के आसपास अगर गैप अप खुलता है तो फिर आप ट्रेड को लीव कर देना, एक बार के लिए उसको पुल बैक लेने देना, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड फिर आपको ज़्यादा स्पेस बचेगा नहीं। ऊपर में सिक्सटीन फाइव हंड्रेड पे आपको उसको इमीडिएट रेसिस्टेंस मिलेगा।
तो ऊपर की साइड आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो मैच नहीं करेगा। अब सपोज़ अगर सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट ऊपर खुल गया और फिर अगर एक पुल बैक आता है और उसके बाद अगर आपको जो है ये ऊपर जाने लगता है तो फिर आप यहाँ पे ले सकते हो क्या, क्योंकि यहाँ पे फिर आपको जो है एक रिस्क मिनिमाइज हो जाएगा, आपको एक स्टॉप लॉस रखने का जगह मिल जाएगा और साथ ही साथ जो है आपको ऊपर के साइड जो है रिवार्ड भी वन इस टू टू का मिल सकता है। तो इस वजह से अगर ज़्यादा ऊपर खुलता है तो फिर लीव कर देना, एक बार के लिए पुल बैक लेने देना। पुल बैक लेने के बाद अगर ये बुलिश साइन फिर से शो करता है तो फिर जो है हम लोग उस लेवल पे ट्रेड करेंगे। अगर ट्रेड इनिशिएट होता है तो हम जो है टेलीग्राम ग्रुप पे अपडेट कर देंगे। तो अगर आप लोग आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर नीचे की साइड, नीचे की साइड हम लोग मार्केट को ट्रेड करने के लिए नहीं देख रहे हैं, क्योंकि अगर जब तक ये स्विंग ब्रेक नहीं होता है, ये आपको 16160, 16170 का जो ये स्विंग है, जब तक ये स्विंग ब्रेक नहीं होता है तब तक जो है हम लोग निफ्टी को शॉर्ट करने के लिए नहीं देख रहे हैं। और निफ्टी जो है आपको क्लियर अप ट्रेंड में दिख रहा है तो हम लोगों को शॉर्ट करना भी नहीं है, हम लोग बस अप ट्रेंड के लिए देख रहे हैं। सबसे बेस्ट सिनेरियो होगा थर्टी फोर्टी पॉइंट का गैप अप खुलता है और इस लेवल पे अगर आपको एंट्री मिल जाता है तो सबसे बेस्ट होगा। यहाँ पे आपका रिस्क मैक्सिमम 40 पॉइंट का होगा और रिवार्ड जो है आपको एक अच्छा मिल सकता है, 120 130 पॉइंट आपको मिल सकता है, क्योंकि निफ्टी एक रेंज से निकलेगा तो आपको एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है। अब चलिए हम लोग बैंक निफ्टी में देखते हैं। तो बैंक निफ्टी में अगर आप देखेंगे तो बैंक निफ्टी में सेलिंग प्रेशर बना हुआ है। बैंक निफ्टी में ऊपर की साइड में आपको इस लेवल से कंटिन्यू सेलिंग आ रहा है, thirty six two hundred, thirty six three hundred से आपको जो है कंटिन्यू सेलिंग आ रहा है। लास्ट के सेशन में भी आप देखेंगे तो ये नीचे गया, नीचे में यहाँ पे आपको थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड के पास एक जो है आपको स्विंग बनाया और उसके बाद ये स्लो एंड स्टडी ऊपर की ओर आपको मूव कर गया। तो अगर आज आप बैंक निफ्टी का भी क्लोजिंग देखेंगे तो बैंक निफ्टी जिस लेवल को आज पूरा दिन रेस्पेक्ट कर रहा था उस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया है, ऑलमोस्ट आपको थर्टी सिक्स थाउजेंड के पास क्लोजिंग दिया है। कल अगर ये आपको इसी लेवल पे मिलता है या फोर्टी फिफ्टी पॉइंट के ऊपर अगर थर्टी सिक्स थाउजेंड के ऊपर पाँच मिनट सस्टेन करता है तो आप इसको इमीडिएटली बाय कर सकते हो फिफ्टी टू सिक्सटी पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ, क्योंकि ऊपर में फिर इसके पास जो है thirty six two hundred, thirty six three hundred तक के जाने का जो है ईजी एक इसके पास वे है। तो इसके पास ये स्पेस है ऊपर जाने के लिए जहाँ पे कि ये जा सकता है। तो इसलिए अगर आपको 50 60 70 पॉइंट तक का भी अगर आपको मिलता है, thirty six thousand seventy eighty पे भी मिलता है, तो वहाँ पे भी आप एक रिस्क ले सकते हो, क्योंकि ऊपर के साइड इसको जो है thirty six two fifty, thirty six थ्री हंड्रेड तक का जो है एक इजी स्पेस है, वहाँ पे ये कंटिन्यू जा सकता है। नीचे की साइड शॉर्ट करने के लिए हम लोग तब तक नहीं देखेंगे जब तक कि बैंक निफ्टी भी आपको ये स्विंग ब्रेक नहीं करता है। ये स्विंग अगर बैंक निफ्टी भी ब्रेक करता है तो फिर जो है बैंक निफ्टी में भी एक अच्छा आपको सेलिंग देखने को मिल सकता है। तो बैंक निफ्टी में हम लोग किस लेवल पे ट्रेड करेंगे? थर्टी सिक्स फिफ्टी या फिर आपको थर्टी सिक्स थाउज़ेंड सेवेंटी के लेवल पे अगर हम लोगों को एंट्री मिल जाता है तो वो एक अच्छा लेवल होगा जहाँ पे कि आप लोग एंट्री ले सकते हैं। थर्टी सिक्स थाउज़ेंड के इमीडिएट नीचे का स्टॉप लॉस रख के thirty six two fifty, thirty six three hundred तक का आपको टारगेट इजीली मिल सकता है। नीचे की साइड हम लोग जो है ट्रेड करने के लिए कल नहीं देखेंगे क्योंकि मार्केट बुलिश लग रहा है और अगर ये ब्रेक जब तक आपको ये thirty five five fifty, thirty five five hundred को नहीं ब्रेक करता है तब तक में जो है आपको बैंक निफ्टी में एक शार्प सेलिंग नहीं देखने को मिलेगा। तो अब चलिए स्टॉक्स में देखते हैं। सबसे पहला स्टॉक है आपको टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स ने आज एक काफ़ी अच्छा रैली दिया है, ये 300 के ऊपर भी सस्टेन किया है। कल हम लोग इसको बाय करने के लिए देखेंगे, लेकिन बाय करने से पहले इसको एक छोटा सा पुल बैक लेने दीजिए। एक बार ये पुल बैक लेता है उसके बाद अगर ये फिर ऊपर की ओर हम लोगों को बुलिश साइन शो करता है तो ही हम लोग ट्रेड लेंगे। तो क्योंकि ये ऑलरेडी आज आपको दस रुपये के आसपास का अच्छा एक मोमेंटम किया है, तो कल जो है आपको एक थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग इसमें आ सकता है। उसके उसके बाद जो है अगर ये फिर से बुलिश साइन शो करेगा तो हम लोग जो है इसको बाई करने के लिए देखेंगे। और टाटा मोटर्स को आपको बाई करने के लिए एक और वजह है, अगर आप इसको वन डे चार्ट में जाके देखेंगे तो वन डे चार्ट में इसने एक डबल बॉटम बनाया है। पहला यहाँ पे एक स्विंग बनाया आपको, उसके बाद जो है ऊपर की ओर रिकवर किया, बट फिर से सेलर आए और इस स्विंग को इसने ब्रेक नहीं किया। और आज अगर आप ऊपर की साइड देखेंगे तो ऊपर की साइड जो है ये लास्ट हाई को ब्रेक करके क्लोज दिया है और 300 के साइकोलॉजिकल लेवल के ऊपर भी क्लोज दिया है। तो आपको जो है टाटा मोटर्स जो है कल हम लोग बाय कर सकते हैं, लेकिन जो है एक बार के लिए इसमें थोड़ा सा पुल बैक आने दीजिए, फिर जो है हम लोग इसको बाय करेंगे। अगर ट्रेड इनिशिएट होता है तो मैं जो अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग जो है वहां से भी देख सकते हैं। सेकंड स्टॉक है आपको गेल। गेल में भी एक अच्छा आपको है 150 लेवल के ऊपर जो है ये कई दिनों से ट्राई कर रहा था आपको ऊपर क्लोज होने का, बट 150 के ऊपर क्लोज नहीं हो पा रहा था। आज इसने 150 के ऊपर क्लोजिंग दिया है। इसमें भी मैं एक छोटा सा पुल बैक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ 150 के लेवल तक का। अगर पुल बैक नहीं भी आता है और इस लेवल पे अगर आपको एंट्री मिलता है 150 के ऊपर अगर आपको एक 5 मिनट का बुलिश कैंडल बनता है तो आप जो है इस लेवल के नीचे ऑलमोस्ट 149.5 के स्टॉप लॉस के साथ जो है आप इसको बाय कर सकते हैं। 1.5 पॉइंट का 1.5 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस होगा और टू टू थ्री रुपीज़ का आप लोगों का टारगेट होगा intraday के लिए। अब तीसरा एक स्टॉक है आपको इन्फोसिस। आईटी सेक्टर जो है काफ़ी बुलिश लग रहा है और जो है आज भी आईटी सेक्टर नहीं संभाला हुआ था। आज अगर आप देखेंगे तो इसमें एक जो है लास्ट में एक जो है हल्की सी इसमें गिरावट आई है और कल कल अगर ये स्टॉक आपको फिर से 1687 के ऊपर एक 5 मिनट के चार्ट में अगर एक बुलिश कैंडल बनाता है इस लेवल के ऊपर एट सेवन के ऊपर अगर फाइव मिनट के चार्ट में एक बुलिश कैंडल बनाता है तो हम लोग जो है इसको सात रुपये के स्टॉप लॉस के साथ जो है हम लोग इसको बाय करेंगे। हम लोगों का टारगेट जो होगा वो आप लोगों को सेवनटीन हंड्रेड का होगा, क्योंकि अगर एक बार इस लेवल को ये स्टॉक ब्रेक करेगा 1695 के लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो फिर स्टॉक में जो है एक अच्छी तेजी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि आज यहीं पे इसने कंसोलिडेट करे और उसके बाद जो है नीचे की साइड एक प्रॉफिट बुकिंग आया और फिर ये जो है आपको इमीडिएट सपोर्ट को हिट किया। तो अगर इसके ऊपर एक फाइव मिनट का कैंडल क्लोज होता है तो फिर जो है इस स्टॉक में एक अच्छी तेजी आपको दिख सकती है। तो हम लोग जो है कल इसको ही ट्रेड करने के लिए देखेंगे। और लास्ट एक और स्टॉक है, ये भी आपको आईटी सेक्टर से ही है, इसमें भी काफ़ी अच्छी एक तेजी आई थी। इसमें भी हम एक छोटा सा पुल बैक एक्सपेक्ट कर रहे हैं। एक बार अगर ये छोटा सा पुल बैक लेके और फिर अगर ये ऊपर की ओर निकलने का साइन देता है तो फिर हम लोग इसको यहाँ कहीं बाई करेंगे। इसमें भी आपको दस रुपये का स्टॉप लॉस होगा, टारगेट जो होगा वो आपको पंद्रह से बीस रुपये का होगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही साथ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, तो आप लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी मैं डेली अपडेट करता रहता हूँ। धन्यवाद।